लेकिन बस एक चेंज हो गई है पिछली साल M21 2020 था अभी 2021 हो गया 2021 मॉडल फाइनली आपके सामने हाजिल कर दिया गया है लेकिन इसको आप कहीं और से पर्चेस नहीं कर सकते आपको यह Amazon सही पर्चेस करना होगा वो इसका एक्स्क्लूजिव पार्टनर है सबसे बले हैं पर Samsung बोलता है what are display मतलब display exactly मैं बोलूँ तो Samsung की display काफी अच्छी होती है in comparison to other phones हलके full के dent है तो आपको Samsung की screen के साथ को ज़्यादा दिक्कत नहीं आगी वही पे other brands है वहाँ नाम नहीं लूँगा वहाँ पर आपको अलकर फूल के dent आते हैं तो screen पर बहुत जल्दी विजबल हो जाते हैं तो इन टर्म्स वर डिस्प्ले वैसे भी Samsung हमीशे से master रहा है मतलब सारी big companies को almost यह display प्रोवाइड करता है तो यहाँ पर जो आपको display मिल रहा है full HDD plus super AMOLED display मिल रहा है मतलब वह उपर छोटी से एक बिंदी होगी टीका लगा रखा है कि नजर ना लगे phone को किसी की second important चीज़ किसी भी phone का अंदर होती है उसके battery बैटरी भी water है यहाँ पर water मतलब Samsung है literally यहाँ पर water लगा दिया 6000 image की battery अब 6000 image की battery तो Samsung claim करता है मैं नहीं वह बोलता है 22 गंटे तक आप Wi-Fi पे कुछ भी चला सकते हो कुछ भी विदियो आप 29 आउस तक चला सकते हो music 121 गंटे लगतार सुन सकते हो बात phone पे आप LTE network के सांद 49 85 गंटे अपरोक्स कर सकते हो और 15 watt charging के साथ आता है मतलब fast charging भी support करत तो बैटरी में Samsung wins camera किसी भी phone का important role play करता है हाला कि Samsung के इस range के camera's मेरे को बहुत ज्यादा convince नहीं करते हैं लेकिन फिर भी यहां पे अगरम camera की बात करें तो अभी जो on paper Samsung claim करता है वो बोलता है 48 MP का आपको main camera मिलेगा उसके साथ 1 megapixel का ultra wild camera मिलेगा जो की 123 टेक फोल को ले सकता है और यहां पर depth जो है 5 MP का मिलेगा मतलब जो bouquet effect को मिलता है camera करें तो पिछले phone में तीनों camera एक साथ चिपके हुए थे यहां पर दो भाइयों को एक साथ लग कर दिया गया है I don't know why Samsung ने ऐसा क्यों किया है बाट फ्रेंट में आपको 20 MP का camera मिल जाया तो अब आजकल MP सुनने को इतना बरबर लगता नो 48 MP 20 MP 20 MP का camera मिलता है आपको फ्रेंट में जो बिल्कुल फराटी दार आपकी selfie लेगा और आपको बिल्कुल आपकी फोल्टो में वह भी यहां दिखने में तो कमाल के लग रहा है तीसरी चीज आती है वाल्ट पर्फॉर्मिस मतलब फोन की पर्फॉर्मिस के लिए यहां पे आपको मिल जाता है सुपर पावरफुल टेन नैनोमेट्र का एक्जिन उस नाइसेक्स डावलन प्रोसेसर जिसके स्पीड ऑक्ता को प्रोसेसर 2.3 गीगाहस और 1.7 गीगाहस मतलब 15,000 तक के फोनों में देखो के ता आपको लगवक इस लेवल का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है तो मतलब प सब्सक्राइब करने तो मतलब आपको बहुत ज्यादा इशू नी आएगा फोन में डिजाइन के बात करने हैं पर नेक्स्ट जो कि बहुत जादा इंपॉर्टन को प्लें नहीं करता है बिकोज जो डिजाइन अल्मोस्ट पिछली बार जैसा है जैसा मनें बदाए पस कैमरे दोने बहुत चैंजिस इसके साथ सेंसे बात करने तो फोन में सारे बेसिक सेंसे देए उए एकसेप्ट यहां पर एंपसी नहीं है जो मैं देख पार हूं एंपसी बेसिकली आप सैंसंग के पंदरह जाएगा प्लस पंदरह आजार्ट प्लस वाले जो रेंज होती है उसमें आपने आता है एंवेकर करने बादे आप को सैंसं पे मिल जाएग आपको मिलेगा जहां पर यहां पर सेंसंग यहां पर धिखार लाग वह सिंपल कस्टमब सर्वेस्स मतलब तीन हजार अंट गए तो यहां पर सर्विस को लेकि इतना जाता दिक्क्ता आपको नहीं होगी त परफॉरमिस इन सबको हम कमबाइन करें तो फोन 11-12000 की लेने लाइक है और डिस्प्लेय में मैं बखाऊंगा एक वर फिर सैमसें के डिस्प्लेय अच्छी होती है और आपको चीज पसंद आई होगी कोई भी डाउट यह फोन को लेगे कोई भी क्वेरी है तो नीचे कमें बॉक्स आपके लिए बनाए और उपर जो सब्सक्राइब प्रटेन बना है वो में लिए बनाया तो उसको सब्सक्राइब कर कर दीजिए और शेयर कर दीजिए लाइक कर दीजिए जो जो आपको करना है कर दीजिए बस आपका प्यार ऐसे बना रहा है तो आगे मिलते हैं नई वीडियो में बाब बाई